करनाल में हुई पहली बरसात नहीं शहर में हुई विकासकार्यों की पॉल खोल कर रगती इसी कड़ी में शहर के मुखे एरिया सेक्टर 13, सेक्टर 14, सेक्टर 6, 8 और 9 और 7 की सडकों पर 4-4 फुट पानी खड़ा रहा लगबग एक घंटे हुई बारिश से शहर जलमगन हो गय स्कूल में आने जाने वाले चात्र चात्राओं को प्रिशानी का सामना करना पड़ा कामकास पर जा रहे नागरिकों को भी भारिश जलमगन सडकों से प्रिशानी दिखाई दिखाई दिया कुझप्रा रोड में भी दुकानों के आगे कई-कई फुट पानी खड़ा होने से दुकानदारों में रोश दिखाई दिया वहीं दूसरी और मानसून की इस बारिश से किसानों के चेहरे के लिए दिखाई दिये विज्ञानी को किनुसार यह बारिश किसानों के लिए बहुत लाबधायक है आने वाली धान की फसल में ज्यादा पैदावार होने की उमेद विज्ञानी को द्वारा जताए जा रही है जहां यह बर्शाद किसानों के लिए वर्दान सावित हुए वही पर आम नागरीकों को कामकाज पर आने जाने में तो प्रेशानी का सामना करना पड़ा स्कूली बच्चे स्कूल आने जाने में प्रेशान दिखाई थी